हमारे जो निदेशक तत्व हैं वो आपको पता है कि 36 से लेकर इक्यावन के बीच में दे रखे हैं, अनुच्छेद 36 से लेकर 51। और संविधान में स्पेशल प्रकार से इनका कोई वर्गीकरण नहीं किया गया है। मैंने इनका वर्गीकरण पांच प्रकार से किया है। पहला वह वर्ग रखा है जिसमें आर्थिक अधिकारों के बारे में बात की गई है। नेक्स्ट बात करते हैं सामाजिक न्याय। इस प्रकार से थर्ड नंबर पे हमने न्याय, शिक्षा और प्रजातंत्र की स्थापना करने वाले निदेशक तत्वों के वर्गीकृत कर दिया है। पांचवा प्राचीन स्मारकों से संबंधित है जो 49 होता है, उनचालीस।
प्राचीन स्मारकों संबंधी निदेशक तत्व के विषय में अगर बात करें तो भारतीय संविधान के भाग चार नीति निदेशक तत्वों में अनुच्छेद उनचालीस के तहत राज्य को ये एक कर्तव्य दिया गया है कि राज्य का काम होगा प्रत्येक राज्य का कि स्मारक, कलात्मक एवं ऐतिहासिक रुचि के स्थलों को जिससे कि संसद ने राष्ट्रीय महत्व का घोषित कर दिया है, उनकी रक्षा करने का प्रयत्न करे। सिंपल सी बात यह है कि राज्य के अंतर्गत जितनी भी इमारतें, जैसे मान लीजिए कोई पुराना खंडर है, कोई किला है, कोई राजभवन है, कोई शिलालेख है, अगर राज्य की सीमाओं के अंतर्गत किसी प्रकार की कोई ऐतिहासिक स्मारक, कलाकृति, ऐतिहासिक रुचि का कोई स्थल आता है और जाहिर सी बात है अगर उसको संसद ने राष्ट्रीय महत्व का घोषित किया है तो उसकी रक्षा करने का प्रयत्न काम कौन करेगा? राज्य सरकारें करेंगी। दूसरी बात उनचालीस तो ये हो गया। देन उसके बाद हम बात करते हैं फोर्टी एट क की। अगर हम बात करते हैं फोर्टी एट क अनुच्छेद की तो राज्य देश के पर्यावरण के संरक्षण और संवर्धन का तथा इसी के साथ वन भी आ जाता है और वन्य जीवों की सुरक्षा भी आ जाती है। तो कुल मिला के पर्यावरण के संरक्षण, संवर्धन, वन और वन्य जीवों की सुरक्षा का प्रयास करेगा राज्य, ऐसा कहा गया है अड़तालीस क में। और अड़तालीस क का जो ये आ, सिद्धांत है या जो ये अनुच्छेद है ये बयालीसवें संविधान संशोधन के माध्यम से जोड़ा गया था। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। तो उनचास फोर्टी नाइन वे में कहा गया है स्मारक या ऐतिहासिक रुचि के स्थलों की रक्षा करना राज्य का कर्तव्य है या प्रयत्न करेगा अगर वो सक्षम है तो। और अड़तालीस क में कहा गया है पर्यावरण की संरक्षा करना, संवर्धन करना। अब यहाँ पे एक मुद्दा उठता है कि पर्यावरण के संरक्षण और संवर्धन और वन्य जीवों की सुरक्षा का दायित्व राज्य के ऊपर है, तो राज्य इस प्रकार से क्यों नहीं करता है? तो जाहिर सी बात है पर्यावरण का संरक्षण करने के लिए राज्य जितनी भी कंपनियां हैं उनसे कहता है कि आप अपने कंपनी के कैंपस में ज़्यादा से ज़्यादा वन लगाएं, ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ पौधे लगाएं। तो इसकी व्यवस्था राज्य ने अपने विधियों के माध्यम से की है। जंगली पशुओं को शिकार से बचाने के लिए वन्य प्राणी जीव अधिनियम 1972 इन्होंने इंट्रोड्यूस किया है। इसके अतिरिक्त पर्यावरण को नुकसान पहुंचाने वाले लोगों के ऊपर विभिन्न प्रकार के अधिनियमों में कार्रवाइयाँ की जाती हैं। तो ये अड़तालीस का राज्य को बहुत सारी शक्तियाँ प्रदान कर देता है और इस अड़तालीस क के तहत ही राज्य विधियों का निर्माण भी करता है। अगली बात करते हैं अंतर्राष्ट्रीय सिद्धांत के बारे में।